हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, राम राम, सलाम वालेकुम। और दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे। और आप सभी का mere channel multi talented में स्वागत है। मैं सभी मेरे व्यूवर्स का बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने बहुत प्यार दिया mere channel को। और दोस्तों इसी तरीके से प्यार बनाए रखें। और अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, लाइक कर दें, कमेंट कर दें और शेयर कर दें। और अभी अपने बात करते हैं मुद्दे की। तो बात दोस्तों ये है कि आज मेरे व्यूअर्स ने काफ़ी मतलब कमेंट कर रखे, तो आज मैंने सोचा है कि इनका वीडियो बना के उत्तर दिया जाए। तो मैंने इस कार्यक्रम का नाम प्रश्नोत्तरी रखा है। तो हम प्रश्नोत्तरी के अंदर दस पंद्रह कमेंट मैंने लिए हैं, जो व्यूअर्स की समस्याएं जो थी उनको मैंने क्लियर करने की मैं कोशिश करूंगा। तो पहले हम बायोगैस प्लांट के ऊपर जो कमेंट आए हैं उनका उत्तर देते हैं। पहला कमेंट है मोनू मीणा जी का। मोनू मीणा जी ने पूछा कि हर रोज़ कितने घंटे ये गैस जल सकती है। तो मीणा साहब बात ऐसे है कि वो अपने बायोगैस प्लांट के ऊपर निर्भर करती है कितना बड़ा हमने बना रखा है, बायोगैस प्लांट कितना बड़ा बना रखा है और उसको धूप कितनी लगती है, उसमें गोबर का अपने जो है कितने दिनों में उसको अंदर डाइजेस्टर के अंदर गोबर पानी का मिश्रण डाल रहे हैं। और बाकी हमने साढ़े पाँच सौ लीटर की टंकी में बना रखा है और हम रोज़ाना एक, एक सवा एक घंटा शाम को और सवा एक घंटा लगभग सुबह यूज़ करते हैं हम। तो इतनी गैस आराम से बनती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी आपके डाइजेस्टर पर निर्भर करता है कि डाइजेस्टर कितना बड़ा है। तो आपको उत्तर मिल गया होगा इसका मेरे हिसाब से। उसके बाद में है जीवन जी चौधरी। जीवन जी चौधरी साहब ने लिखा है कि मैंने भी बनाया है सर बायोगैस प्लांट, गैस खूब बन रही है लेकिन जल नहीं रही है। और यही सरवन स्वामी जी का प्रॉब्लम इन्होंने बताया। सरवन स्वामी जी ने भी लिखा है कि हमने दो सौ लीटर की टंकी में प्लांट लगा रखा है सर, आठ रोज़ हो गए हैं, गैस बंद बहुत रही है पर जल नहीं रही है, कोई इलाज होता है। तो सरवन जी स्वामी और जीवन जी चौधरी साहब, मैं आपको बता देना चाहूँगा कि सबसे पहले तो मीथेन गैस बनने के लिए अगर आपने बायोगैस प्लांट लगाया, जैसे आज लगाया है, तो उसको पंद्रह दिनों तक उसके अंदर मीथेन गैस नहीं बनेगी। क्लियरली ये देख लीजिएगा, पंद्रह दिन तक आपका जो है उसके अंदर मीथेन गैस नहीं बनेगा। आप जितना पंद्रह अठारह दिनों तक अगर गैस इकट्ठी हो रही है, गैस बन रही है और आपने कोई ट्यूब में या कहीं भी उसको स्टोर कर रहे हो, भंडारण उसका कर रहे हो, निकाल दीजिएगा, पूरा उसको खाली कर लीजिए। खाली करने के बाद आपका लगभग अठारह दिन के बाद जो गैस बनेगा वो मीथेन गैस बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो उसके बाद वो जलने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, निश्चिंत रहें। बाकी आप आशावादी रहे, धैर्य रखें और निराशा को हावी ना होने दें और आपको एक सौ एक परसेंट उसके अंदर जो है कामयाबी मिलेगी मिलेगी, निश्चिंत रहें, आपकी मेहनत खाली नहीं जाएगी।
तो अगर आपने डाइजेस्टर अच्छा बना रखा है और कहीं से लीकेज नहीं है और आपने गैस का भंडारण जो आप जिसी में कर रहे हो, किसी चीज़ में कर रहे हो, तो उसके अंदर जो भंडारण कर रखा है, उस गैस को इकट्ठा कर रखा है, उस गैस को निकाल दीजिए और दोबारा से फिर उसके अंदर गैस बनेगी। चौबीस घंटे में गैस खूब बन जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप जब तक जलने ना लगे तब तक निकालते रहिएगा, पूरा खाली कर दीजिए जिसके अंदर आप गैस स्टोर कर रहे हो। गैस को निकालना है, डाइजेस्टर का जो उसमें डाल रखे हो वो वो नहीं निकालना, सिर्फ गैस गैस को निकाल दीजिए। तो मीथेन के कीटाणु पैदा होने में टाइम लगता है और एक बार शुरू हो गया मीथेन गैस बनना, फिर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, फिर खूब बनेगी। तो चौधरी साहब को और सरवन जी को उत्तर मिल गया होगा, मैं आशा करता हूँ। और इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं अपने। नेक्स्ट है जी छोगाराम जी, जोधपुर से है जी छोगाराम जी। और इन्होंने लिखा है, सर कोई बड़ा अगर ये प्लांट बनाने वाला लगाने वाला है तो हमें बताना, हमने बड़ा प्लांट लगवाना है। तो छोगाराम जी आपको मैं बता देना चाहूँगा कि गवर्नमेंट इसमें सब्सिडी भी देती है और अगर बहुत बड़ा प्लांट बड़ी मात्रा में कोई गौशाला में या आप कोई बहुत बढ़िया निर्माण करने जा रहे हो तो आप बिल्कुल ही इसमें अपने गवर्नमेंट से इसकी मदद ले सकते हो। और आपके इर्द गिर्द में कहीं भी कृषि विभाग से संबंधित, एग्रीकल्चर विभाग से संबंधित है ऑफिस, तो वहाँ पे जाने के बाद आपको इसका पूरा मटेरियल और सब कुछ जो सिस्टम है वो आपको मिल जाएगा और आप बड़ा प्लांट अच्छे से लगा सकते हैं। इसमें आपको गवर्नमेंट सब्सिडी भी देती है। उसके बाद है जी श्याम तामरकर जी। श्याम तामरकर जी ने लिखा है कि सर 25 दिन हो गए हैं, गैस बन रही है, बायोगैस प्लांट मैंने लगा रखा है, जल नहीं रही है। तो तामरकर साहब मैंने अभी उत्तर दिया ही है कि आप जिस गैस का जो भंडारण कर रहे हो उस गैस के पात्र में, जिस पात्र में आप भंडारण कर रहे हो उस पात्र को खाली कर दीजिए, जितना भी गैस बना है वो खाली कर दीजिए। और आप तो उम्मीद रखिएगा कि उसमें मीथेन गैस ही बनेगी अभी जो बनेगी, क्योंकि पंद्रह दिन के बाद मीथेन गैस बननी स्टार्ट हो जाती है। एक और बता देना चाहूँगा दोस्तों, एक हम इस गैस बायोगैस को जो हम हमारे जो ये सीएनजी चूल्हा है इसके अंदर हम जलाने की कोशिश करते हैं तो इसमें ये नहीं जलती है दोस्तों, क्योंकि इसका जो बर्नर होता है उसके छिद्र बहुत छोटे होते हैं और उन छेद में से ये बायोगैस जो है नहीं चलती। तो आप, आपको मैं बता देना चाहूँगा कि वो छलनी जो लगी होती है उस छलनी को हटा दीजिए और उसके बाद बायोगैस का सीधा कनेक्शन करके जलाओगे तो बिल्कुल आपकी बायोगैस जलेगी। और सेकंड नंबर बात यह है कि आपने जिसमें भंडारण कर रखा है, जैसे ट्यूब है या कोई और किसी चीज़ में कर रखा है, तो उसमें फ्रेशर आना चाहिए, फ्रेशर आना चाहिए। उस पर फ्रेशर रखोगे, फ्रेशर से आगे गैस आएगी तो बिल्कुल जलेगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और आप समझ गए होंगे उम्मीद करता हूँ।
अभी नेक्स्ट जो है वो है केवल टोबी वाला जी। केवल टोबी वाला जी मेरे हिसाब से शायद पंजाब से होंगे और ये कलाकार हैं और ये बहुत बढ़िया बंदे हैं और मैं भी एक उसमें ग्रुप में जुड़ा हुआ हूँ, तो बड़ी खुशी की बात है। टोबी वाला साहब, आपने पूछा है कि क्या हम ये बना के बायोगैस प्लांट और सेल करते हैं क्या? नहीं दोस्त, हम सेल नहीं करते हैं। मैंने सिर्फ मेरा अनुभव जो था उसको मैंने जो है आपसे लोगों से शेयर किया, ताकि क्योंकि हर घर में आजकल पशु तो तमाम घरों में होते ही होते हैं, तो गोबर उनका वेस्ट जाता है, तो हम उस गोबर का जो है सदुपयोग करें और उससे बायोगैस प्लांट लगाएं, उसका गैस का उपयोग करें और जो उसकी सैलरी निकलती है उसको खाद के रूप में उपयोग करें, तो बहुत ही अच्छा अच्छा होता है। तो मैंने ये नेक नीति से मैंने जो है मेरा ये अनुभव आप लोगों से शेयर किया ताकि आप भी इससे प्रभावित हों और आप भी ऐसा लगाएं घर में, ताकि आपकी कुछ मनी बचत भी हो सके और प्लस से आप इसका सुध। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप सभी को आपके प्रश्नों के उत्तर मिल गए होंगे। और भी अगर आप किसी के प्रश्न हो तो मेरे व्यूवर्स को मैं कहना चाहूँगा कि आप कमेंट करें और मैं इसी तरीके से आपको वीडियो बना के और उनके उत्तर देने की कोशिश करूँगा। और दोस्तों इसी तरीके से प्यार बनाए रखें। अगर आप mere channel पे न्यू हैं तो mere channel को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, कमेंट कर दें और शेयर कर दें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा भाइयों का इसका फ़ायदा मिल सके। और आप मेरे कमेंट अपने mere channel पे विजिट करें तो मेरा चैनल आपको पता ही है, MULTI TALENTED नाम है, नाम से है, तो इसके अंदर बहुत कुछ मिलने वाला है और हमारे चैनल में आपको बहुत कुछ मिलेगा। आप विजिट करें, प्लेलिस्ट में जाए और वहाँ मेरा अलग अलग प्ले लिस्टें बनाई हुई है। और मैं अब हारमोनियम के लेसन भी आपको चालू कर रहा हूँ, हारमोनियम कैसे सीखें, कैसे बजाएं, कैसे सॉन्ग गाएं, तो और भी बहुत बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें मैं आपको इसमें जो है दूंगा। इसी के साथ दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत मेहरबानी। जय हिंद, जय भारत।